यूं हक्के Chipaiya Khel Me दे इलम करी खबरदार, रबद किया याही वास्ते, लियाओ प्यार करो दीदार, लियाओ प्यार करो दीदार। यों हक्के छिपाइयाँ खेल में। Pranam Ji सुंदर साथ जी, सबके चरणों में कोट एंड कोट Pranam Ji. आप अक्षातीत धाम के धनी इंद्रावती जी के धाम हृदय में विराजमान होकर के हमें सिंगार की वाणी से क्या बता रहे। प्रकरण है मोमनों की शरीयत, हकीकत, मार्फत और इश्क रबद का प्रकरण। इसमें जो बात है इश्क रबद की बात। यों हक्के छिपाइया खेल में। राजी ने क्या किया, क्यों अपने आप को छिपा लिया? राजी ने छिपा लिया ना, छुपाई कह रही है कि राजी ने अपने आप को छिपा लिया। राजी ने छिपाया जरूर, क्यों छिपाया? क्यों हमने रबद किया राजी के साथ? हमने राजी से रबद क्या किया? परम धाम में कदीम से ये बात चलती आ रही थी कि इश्क हमारा बड़ा, इश्क हमारा। राजी ने भी सोचा इसका फैसला तो हो ही जाना चाहिए। आपका प्यार है ना बड़ा, क्यों प्यार बड़ा? हमने आखिर क्यों कहा कि हमारा प्यार बड़ा? कभी हमने सोचा? परम धाम में हम कहते हैं वायदत है, सब कुछ है, एक दिल है ही सबकी, और हम राज्य के अंग हैं, हम रूहें भी राज्य के अंग हैं, वहाँ सुख भी लेते हैं सभी। सुख तो ले रही थी हम वहाँ पर हमें उन सब की लज्जत नहीं थी। इश्क हम ले रहे थे लेकिन उस इश्क की लज्जत हमें नहीं थी, उस इश्क की पहचान नहीं थी। हम अपने इश्क को बड़ा क्यों कह रही हैं? बड़ा तो था ही, ये नहीं है कि नहीं। इश्क क्योंकि कहने वाले कौन, अंदर कौन बैठे हुए? राजी तो बैठे।
रबद। लेकिन फर्क क्या पड़ा? हमने अपने आप को राजी से जुदा मान लिया। मैं हक अर्श में जुदे जानती ल्यावती शब्द में वर्णन, जड़ में सिर ले ढूंढती हक आए दिल बीच चेतन। राजी कहाँ आ गए? हमारे दिल में। राजी ने छिपा जरूर लिया। रब राजी ने से हमने कहा कि राजी जब ले लिया कि अब मैं इनको अपनी पातशाही भी बता दूं और वाहिदत का इश्क भी बता दूं। राजी ने ये खेल बनाया, क्यों बनाया? हमें क्या ये माया का खेल दिखाने के लिए लाना था राजी ने, या दुख दिखाने के लिए राजी लाए थे? नहीं सुंदर साथ जी, ऐसा नहीं। राजी हमें बड़े लाड करते हैं, लाड लड़ाने के लिए हमें लेकर के आए कि मैं ये लाड आपसे करूं, क्योंकि दिल के गोइया भेद जो वो परम धाम में भी नहीं दे सकते थे, यहाँ लाए हमें उन भेदों को बताने के लिए, उन बातों की पहचान करवाने के लिए कि मैं अपनी उस मार्फत की पहचान करवा दूं इनको। हकीकत की पहचान तो है, हकीकत में लीला तो हो ही रही है वहाँ पर, लेकिन उस मार्फत रूप धाम धनी की राज्य की हमें पहचान नहीं, यहाँ तक कि हमें अपनी निस्बत की भी पहचान नहीं। हमने अभी चुपाई से भी सुना, हमने राज्य को अपने से अलग मान लिया। इसीलिए तो हमने क्या कहा कि इश्क हमारा बड़ा। जब हमने रबद कर ही लिया, राजी ने भी दिल में ले लिया कि अब मैं इनको पहचान करवाऊं, तो राजी ने क्या किया? राजी ने तो रूहों को चरणों में बिठाया। कहाँ बिठाया? चरणों में। कभी बिठाया इससे पहले परम धाम में? हम कितना घूमते हैं, 25 पक्षों में घूमते हैं, एक एक पक्ष का नाम आज सुंदर साथ के टिप्स पर याद है, सब याद है। कहाँ हम जाते हैं, वहाँ हमारे सिंहासन सब जगह लगे हुए। जैसे राजी श्यामा जी के सिंहासन वैसे ही हमारे सिंहासन। ऐसा तो है नहीं कोई सिंहासन छोटे बड़े, बराबर है, राजी के बराबर बैठते हैं। लेकिन अब जब दिल में ले ही लिया राजी ने, तो रूहों को कहाँ बिठा दिया? चरणों में बिठा लिया। चरणों में बिठा करके रूहों की नज़र को, नूरी नज़र को राजी ने अपने दिल में ले लिया और उस नज़र के द्वारा अपने दिल से में जो खेल दिखा रहे हैं, उस दिल से, दिल की छवि कहाँ पड़ रही? आंखों में। और हम उस खेल को देख रहे हैं यहाँ पर। अब हम यहाँ आ गए, हमारी सुरता कहाँ आ गई? यहाँ के जीवों पर आ गई।
जीवों पर आ गई। राजी ने कहीं गए नहीं, राजी ने पहले ही कह दिया था। रूहों ने जब कहा था राजी खेल तो दिखाने जा रहे हो, तो क्या आप हमसे अलग हो जाओगे? राजी ने क्या कहा था? मैं रह ना सकूं रूहों बिन, रूहें रह ना सके मुझ पे। मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता और तुम मेरे बिना नहीं रह सकते। राजी तो अलग हुए भी नहीं। जब परम धाम में ही राजी ने कह दिया कि मैं तुमसे अलग नहीं हूँ, तो वो अलग कैसे होते? क्या ब्रिज में हमसे अलग थे? राजी हमारे साथ ही थे। रास के अंदर भी राजी हमारे साथ थे। अंतर ध्यान की लीला हुई, लीला में राजी का वेश कहाँ चला गया था? क्या राजी का वेश परम धाम में चला गया था? गया था राजी का वेश किसमें उन्होंने चला गया था? श्यामा जी के अंदर। राजी ने अपना वेश कहाँ डाल दिया था? श्यामा जी के अंदर अवेश था, लेकिन श्यामा जी को भी अपनी पहचान नहीं थी कि राजी का वेश मेरे अंदर है। इसी तरह से ही जब देवचंद्र जी के तन से लीला हुई तो क्या राजी परमधाम में रहे? श्यामा जी को भेज दिया। हमको खेल दिखावन काज हमसो पहले आए श्री राज। पहले आ गई राजी की नजर आई तो हमारी नजर जहां पर आई, जीवों पर बैठी आकर के। राजी अपनी रूहों को नहीं भेज सकते। राजी की नजर आई यहां पर, देवचंद्र जी ढूंढ रहे हैं कच्छ में जाकर जाते हुए, तो राजी कहाँ थे उसमें? देवचंद्र जी के अंदर श्यामा जी की आत्म के ऊपर ही विराजमान थी अवेश स्वरूप में। धनिये भेजिया अवेश देके, अब न्यारे ना हो एक खीन जी। तो राजी का अवेश था अंदर, तभी तो कच्छ में जब जा रहे हैं तो किस वेश में आ जाते हैं राजी? नजर सिपाही के वेश में आए ना नजर। जब भोजनगर में लीला हो रही है, भोग लगा रहे हैं बैठ करके घुंघनिया की जिसकी आप बात करते हैं, तो राजी ने आकर के फिर भी दर्शन दिया। पिया किए अति प्रसन्न, तीन बेर दिए दर्शन। राजी ने दर्शन दिया उनको आकर के। तो राजी कहीं गए तो नहीं। तीसरी बार श्याम जी के मंदिर में स्वरूप ने दर्शन दिया राजी के स्वरूप में। क्या उस किसी और भेष में दर्शन दिया था? वो स्वरूप खेला जो वृंदावन, जिस स्वरूप ने वृंदावन में लीला की थी उसी स्वरूप ने आकर के दर्शन दिया।
तो राजी तो पास में, पल पल जब देवचंद्र जी के तन से लीला हो रही है तब भी राजी पास में है। जब मेराजी के तन से लीला होने लगी 1712 में सम्मत, सदगुरु धनी श्री देवचंद्र जी का अंतर्ध्यान हो जाता है। तो राजी कहाँ विराजमान हो जाते हैं? चले जाते कहीं परमधाम चले गए थे, तब भी वो मेराजी के इंद्रावती जी के धाम हृदय में विराजमान हो गए। लेकिन 1715 तक उनको ये पता ही नहीं कि मेरे अंदर राजी विराजमान। जागी जौता हम बोलते हैं, जागी जौता पीयू जी ना पाछ से पछ तो था से प्रभात है। कब प्रभात हुआ? 1715 में जब हफ्सा में जाते हैं, हफ्सा की जेल में, तब जब विरहा में तड़फ तड़फ करके इंद्रावती जी की आत्म ने पुकारा तो राजी ने आकर के दर्शन दिया और अवेश रूप में राजी उनके धाम हृदय में विराजमान हो गए और वाणी का अवतरण भी होने लगा। तो इसका मतलब क्या है? राजी तो कहीं नहीं, राजी तो आज भी हम कहें, राजी तभी तो कह रहे हैं इलम दे इलम करी खबरदार, वाणी से हर तरह से हमें पहचान दे रहे हैं कि ये रूहो मैं तुम्हारे कहाँ हूँ, सहरग से भी नजदीक हूँ। राजी कहीं नहीं है। हक नजीक सहरग से आड़ो पटना द्वार, खोली आंखें समझ की देखती ना देखे भरता। राजी कितने पास में है, सहरग से नजदीक, हमारी प्राण नली से भी नजदीक है राजी हमारे। बस हमने ही दूरी बना रखी है। हम सोचते फिरते रहते हैं राजी यहाँ मिलेंगे, राजी यहाँ मिलेंगे, भाग रहे हैं भाग रहे हैं, जैसे कि हिरन की नाभि में कस्तूरी होती है, लेकिन हिरन क्या करता है? भाग रहा है कस्तूरी के लिए। हम भी भाग रहे हैं। कभी हमने अब अभी क्यों ऐसा कर रहे हैं? अभी हम बाहर मुखी हैं, कभी हमने अंदर की ओर हमने दौड़ नहीं लगाई। जब तक हम अंदर की ओर अपनी दौड़ नहीं लगाएंगे, अंदर की तरफ नहीं जाएंगे, तो राज्य को कैसे पा सकेंगे? राज्य को अगर हमने पाना है तो हमें क्या करना होगा? जिस इश्क को हमने बड़ा कहा था, आज सिद्ध करना होगा कि हे धनी, अब हम वो इश्क अपना दिखाएंगे। इश्क के लिए हम भाग रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, सेवा भी कर रहे हैं, चर्चा भी सुन रहे हैं, लेकिन वाणी भी पढ़ रहे हैं, पाठ भी कितने कितने पढ़ लेते हैं। कोई कहता है मैंने 108 पढ़ लिए, तो कोई कहता है मैंने 1200 पढ़ लिए, तो कोई कहता है हमने कितने पाठ पढ़ लिए। क्या इस तरह से पाठ पढ़ने से हमारे राज्य हमें मिलेंगे? नहीं मिलने वाले सुंदर साथ जी। इसके लिए इस वाणी को आत्मसात करना होगा। दे इलम करी खबरदार। राजी वाणी दे करके हमें सावधान कर रहे हैं, हर तरह से हमें पहचान दे रहे हैं, लेकिन ना जाने क्यों अभी भी वो प्रेम हमारे अंदर नहीं आ रहा। हमें देखना होगा। वाणी सागर में 3 बार राजी ने अपने स्वरूप का वर्णन किया, 3 बार अपने स्वरूप का वर्णन किया, 2 बार श्यामा जी के स्वरूप का वर्णन कर दिया, 1 बार सुंदर साथ के श्रृंगार का वर्णन कर दिया, और 4 बार श्रृंगार ग्रंथ में एक एक अंग का वर्णन करके हमें बता दिया। परम धाम में क्या हम श्रृंगार नहीं देखते थे राज्य का? क्या राज्य का श्रृंगार नहीं करते हम? तीसरे भाव में बैठते हैं ना, तो क्या वाणी बोलते हैं हम? श्रृंगार करें दहलान में आरोग्य और मंदिर, इत ही दीदार नूर को दिन पौड़े पलंग अंदर। श्रृंगार करें दहलान में, दहलान में क्या करती हैं रूहें? राज्य की श्रृंगार करते हैं। पांचवीं भाव में वस्त्रों का श्रृंगार हो जाता है और तीसरी भाव में श्रृंगार कौन सा होता है? आभूषणों का श्रृंगार होता है। हम एक एक अंग को श्रृंगार करती हैं, श्रृंगार तो करती हैं, लेकिन फिर भी उसकी लज्जत हमें नहीं है। चौथा श्रृंगार, चौथा जो सागर है राज्य के श्रृंगार का, शोभा का सागर है। श्रृंगार तो देखती थी, लेकिन राज्य के एक एक अंग में कितना सुख भरा हुआ है उसके बारे में हमें पता नहीं। सागर ग्रंथ में राज्य की भौएं कैसी हैं, राज्य के नेत्र कैसे हैं, राज्य की नासिका कैसी है, राज्य के हेड़े पर हार कैसे हैं, चरणों में आभूषण कैसी है, हाथों में पौंची कैसी है, कड़ा कैसा है, बाजू बंद कैसा है, एक एक श्रृंगार का हमें पता है। लेकिन वो बाह्य श्रृंगार का तो हमें पता है, लेकिन राज्य के एक एक अंग में, राज्य की नासिका में कितने सुख भरे हुए हैं। जब तक इस श्रृंगार की वाणी को हम अच्छी तरह से दिल दे करके पढ़ते तो सभी हैं, कभी दिल दे के इस वाणी को हमने नहीं पढ़ा, कभी रूह की नज़र से इस वाणी को आत्मसात नहीं की। जब हम ध्यान से बैठ जाएं, वाणी को खोल करके राज्य के एक एक अंग का सुख लेना शुरू करें ना, तो पता चलेगा राज्य की अगर नासिका की भी बात कर रहे हैं ना, तो राज्य की नासिका में से जब खुशबू निकलती है तो वो खुशबू पूरे परमधाम में फैल जाती। पूरा परमधाम किससे सुगंधित है? हम कह रहे हैं कि गुण है वहां पर, सुगंधी का गुण है, तो राज्य की नासिका में से कितनी सुगंधी निकलती है, पूरा परमधाम खुशबूदार हो जाता है। वो खुशबू कभी हमने उसकी लज्जत ली कि उस खुशबू को हम भी देखें, हम भी उसको ग्रहण करें, कैसे काम कर सकते हैं? राज्य की बात करते हैं हम, नामे जाको रसना कैसी होसी मीठी हक, जिनकी जैसी बुजुर्गी जुबा होत है तिन माफक। नामे जाको रसना, जिसका नाम क्या है? रसना, रस की भरी हुई, रस मैंने आनंद, वो प्रेम का रसायन जिसके अंदर है। परम धाम में हर चीज किसकी है? प्रेम रसायन कहते हैं ना। पीयू नेत्रों नेत्र मिलाइए, पीजिए अनंत अति घन, प्रेम रसायन पीजिए जो आत्म थे उत्पन्न। प्रेम का रसायन पीना है। राज्य की रसना में कितना प्रेम है। जब राज्य की रसना में इतना प्रेम है तो सुंदर साथ जी हमारे अंदर कितना प्रेम होना चाहिए। हम देखें क्या हमारे अंदर वो प्रेम है? हमारी बुजुर्गी कितनी बड़ी राज्य ने दी है हमें, जिनकी हम कहने वाले अपने आप को क्या कहते हैं, हम परम धाम की ब्रह्म सृष्टियां हैं। तो हमारी रसना मीठी कितनी होनी चाहिए। ये रसना एक ऐसी है, इसमें दो चीजें होती, चाहो तो रस बरसाओ, चाहो तो जहर, आपकी इच्छा है, हमारी सबकी, हम सभी एक ही हैं। ये हमारे ऊपर निर्भर करता है। हम किसी का दिल इस रसना से दिल तोड़ भी सकते हैं, चाहे तो हम उसका दिल इतना छलनी कर देंगे कि शायद उस हमारे वाणी के वचनों से ना, जो मीठी वाणी हम दूसरों को दे रहे हैं ना, उनसे वो उभर नहीं पाएगा, मानसिक रोगी भी बन सकता है। लेकिन हमें ये अधिकार किसने दिया? राजी ने तो नहीं दिया। राजी तो हमें कह रहे हैं कि नहीं, जब मेरी रसना इतनी मीठी है तो आपकी रसना कितनी मीठी होनी चाहिए। हमें ये सोचना होगा। रबद किया हमने, प्यार के लिए रबद किया, कैसे आएगा प्रेम हमारे अंदर? बातों से, वाणी पढ़ने से नहीं। जब तक हम अपनी उस वाणी के वचनों को रहनी में नहीं उतारेंगे, आत्मसात नहीं करेंगे, तब तक हमारी रहनी बदलेगी नहीं, प्रेम आएगा नहीं, तो ये जीवन हमारा क्या हो जाएगा? व्यर्थ हो जाएगा। तभी तो कह रहे, माशूक बैठे जाहिर पर दिल न लगे इत, माशूक मुख देखन को हाय हाय नैना भी ना तरस। हमें मालूम है राजी हमारे सामने बैठे हैं, पर हमारा दिल क्यों नहीं लग रहा? उन नैनों को देखने क्यों नहीं लग रहा? उस रसना की बातें, मीठी मीठी बातें करने को दिल क्यों नहीं कर रहा हमारा? क्यों हम दुनिया की बातों में लगे हुए हैं? क्यों हम अपना जीवन व्यर्थ कर रहे हैं? क्यों सुंदर साथ जी, ये समय हमें मिलेगा? फिर से ये समय मिलने वाला हमें नहीं मिलने वाला। फिर से क्या परम धाम से राजी की कहेंगे नहीं नहीं राजी एक बार खेल और बना दो? क्या खेल बनाएंगे राजी द्वारा हमारे लिए? नहीं बनने वाला खेल। ये जो समय मिला है हमें, इस समय का सदुपयोग करके हमें अपने धनी को रिझाना है। जितनी राजी की मीठी बातें हैं, हमने उतनी ही मीठी बातें यहाँ करनी है, और मीठी बातें अपने सुंदर साथ से करनी है। प्रेम करना है हमें, जो परम धाम में हम गले से गले लगा करके बैठी हुई हैं, आपस में बैयां डाल के बैठी हुई हैं। क्या वहाँ एक सुई की नोक की जितनी जगह है? सुई की नोक की जगह नहीं है वहां पर। ये मेला बैठा एक होई के एक दूजी को लाग, आवे ना निकसे इतते बीच हाथ ना अंगुरी। जब वहां पर एक अंगुरी की जगह नहीं है, सुई की नोक की तरह जगह नहीं है, हम कैसे बैठे हुए हैं प्रेम के साथ सुंदर साथ जी?
राजी भी हंसे थे ना जब हम बैठे देख कर, राजी कितना हंसे होंगे। राजी क्या कह रहे थे? चौपाई भी बड़ी अच्छी है। महामती कहे बैठियां देख कर, हक हसत हम पर, कहे देखो इनविद खेल में जाकर भेलियां रहे क्यों कर? कैसे इकट्ठी रहोगी? राजी तो कह रहे हैं ना, कैसे इकट्ठे रहोगे? हम इकट्ठे नहीं हो पा रहे आपस में। जब तक हम सुंदर साथ जी इकट्ठे नहीं हो जाते ना, हमारी एक दिली यहाँ नहीं हो जाती, तब तक हम घर में जाने वाले, भले ही कितना हम अर्जी बोलते रहें, ले चलो ले चलो ले चलो, खेल को बस करो। खेल कैसे बस होगा? जो राजी हमें देने आए हैं वो तो राजी दे के ही जाएंगे। राजी जिस मार्फत स्वरूप की पहचान कराने आए हैं, जिस एक दिली की पहचान करवाने आए हैं, क्या वो एक दिली की पहचान हम कर पा रहे हैं? एक दिली की पहचान करनी है तो हमें अपने अंदर उस वाहिदत को लाना होगा। वो आत्म सबके अंदर एक जैसी है। आत्म सहुनी एकस दिसे जुजवी ते दिसे। भले ही हमारा तन अलग अलग है, कोई गुजराती है, कोई बंगाली है, कोई पंजाबी है, उससे क्या मतलब हमारा? भाषा को हम थोड़ी देखेंगे, प्रेम की भाषा को सुंदर साजी समझी। हम यदि कहें नहीं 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 हम गुजराती में ही सुनेंगे, नहीं पंजाबी के हम पंजाबी में सुनेंगे, ऐसा नहीं। सबका प्रेम देखिए सुंदर साथ जी, उस आत्म को देखिए जो हमारी सबके अंदर एक ही आत्म है। वो तब हमारे अंदर प्रेम आएगा। क्यों? रबद किया प्यार वास्ते, लियाओ प्यार करो दीदार। राजी कह रहे दीदार करना है ना आपने। यदि हमने दीदार करना है तो वो प्यार हमें लाना ही पड़ेगा। और प्यार कैसे आएगा? कैसे आएगा सुंदर साथ जी? हम कहीं बिकता तो नहीं है, ढूंढ लें जा करके। प्यार लाने के लिए हमें क्या करना होगा? वो प्रेम भरी चितवनी करनी होगी। एक बार नहीं, हम सोचते हैं प्रोग्राम लगा, शिविर लगा, 2 दिन चितवनी की, 3 दिन चितवनी की, चले गए अपने घरों में। आप अपने घर आ जी, हम अपने घर आ जी। आए थे 2-3 दिन, दिन की नींद खराब हुई, कोई बात नहीं। ऐसा नहीं, हमें दिल से राज्य को याद करना होगा। और चितवनी के अंदर हम सिर्फ एक लोकाचारी, ऐसा नहीं कि दिखावा करना हो, बैठे हैं, ये दिल से होनी चाहिए। बार बार राजी ने ऐसे नहीं कहा, फिर फिर सुरता साधिए धनी चित्र सुख चैन, इश्क आए पीछे बेर नहीं, खुल जात निज। राजी तो तरीका बता रहे हैं ना, तुमको इश्क उपजावने करूं सो अब उपाय, पूर चलाऊं प्रेम के जो याही में छाक, जिससे मेरी रूहें क्या है, छक जाएं, अलमस्त हो जाएं, प्रेम में डूब जाएं। राजी ही हमें तरीका बता रहे हैं प्रेम लाने का। ताथे हृदय आत्म के लीजिए, बीच साथ स्वरूप युगल, सुरता ना दीजिए टूटने, फेर फेर जाइए बल बल। कैसे करना होगा? ताथे हृदय आत्म के लीजिए, हमारी आत्म के हृदय में उस युगल स्वरूप की शोभा को बसाना होगा और अपनी सुरता को माया में भी लगने नहीं देना। सुरता ना दीजिए टूटने, फेर फेर जाइए अपने प्रीतम पर बार बार हम बलिहारी जाएं, तभी हमारे अंदर प्यार आएगा, हम धनी का दीदार कर पाएंगे। इसलिए तो उन्होंने कहा ले आओ प्यार करो दीदार।